हाई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल शाइनवे शीवतल यह मेकप जो आप अभी देख रहे हैं यह मैंने इंडियन वेडिंग के लिए क्रिएट किया है जर्स थ्री मिनिट में तो अगर आपको मेकप मेरा अच्छा लगे दें प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब टो मै चैनल मैंने फेस मेकप कर रखा है तो इसके बाद मैं अपना आई मेकप करोंगी उसके लिए मैं ले रही हूँ यह मेबलेन फिटमी कंसीलर और इसमें मेरा शेड है मेडियम इस ब्रश से मैं कंसीलर को ब्लेंड कर रही हूँ मैं इस फ्लफी ब्रश से अपने कंसीलर को ब्लेंड कर रही हूँ और मैं कॉम्पैक्ट ले रही हूँ मेबलेन फ्रेश कॉम्पैक्ट और इसमें मेरा शेड है शेल आइप्रीज के लिए मैं हिलेरियो डोटा पालेट यूस कर रहे हूं और इस पालेट में सारे मैट आइशेड़ो है और यह बहुत पिग्मेंटेड है इस पालेट में से में ही औरेंज शेड ले रहे हूं इस ब्लेंडिनिंग ब्रश से और अपने क्रीज में लगाउँगी जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आइब्रोज लिफ्ट कर रखी है तो मेरे आइलिट के जो रिंकल्स हैं वो नहीं दिख रहे हैं मैं आउट आप वी पर फोकस करते हुए इनर क्रीस में लाइट हैंड से ब्लेंड कर रहे हूँ मैंने ब्रेश को दूर पकड़ा है ताकि कम प्रेशर आए और फ्लॉलेस ब्लेंडिंग हो अपनी लोवर लेश लाइन को एन्हेंस करने के लिए मैं सेम ब्रेश से लोवर लेश लाइन पर ऐसे अप्लाई कर लिए हूँ आइलेट पर मैं यह स्विस बेटी मेटालिक लिक्विट आईशेडो अप्लाई करूँगी और इसका शेड है 01 गोल्ड गॉड़ेस यह आईशेडो बहुत ही अच्छे हैं बहुत ही पिग्मेंटेड हैं इस पर मैंने एक वीडियो बनाई हैं इनका अच्छे से रिव्यू और स्वाचेस किया है तो उसकी में लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दे दूगी आप देख सकते हैं इस आई शेडो को में कट क्रीज की तरह लगाऊंगी इंसाइड शाइनी आइलाइनर से में थिक आइलाइनर ड्रॉ करूंगी इन कलर मस्कारा से मैं अपनी लेशस को कोड करूंगी लिप्स्टिक के लिए मैं लेरे हूं एडेस मैट मी लिक्विड लिप्स्टिक इन दे शेड 412 रेड तो काइस यह मेरा आई मेक अप 3 मिनिट में कंप्लीट हो गया है आप इसे जरूर राइप करें यह बहुत ही ईजी है आई होप यह वीडियो आपको अच्छी लगियो थेन लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल थैंक यू गाइस फॉर वाशिंग बाई